तो hello everyone, this is Divyanshi, welcome to GYANODAY KE GURU JI। बच्चों class 10th firstflight prose में हम लोग पढ़ेंगे sixth chapter Mijbil the Otter, जिस चैप्टर का क्या नाम होता है बच्चों, Mijbil the Otter, और ये आपके firstflight प्रोज में सिक्स नंबर चैप्टर है। तो कौन सा नंबर है बच्चों, सिक्स चैप्टर है आपके प्रोज में, ठीक है। और उसका नाम क्या है, Mijbil the Otter, written by किसके द्वारा लिखा गया है बच्चों, तो राइटर का नाम जरूर ध्यान में रखिएगा, गेविन मैक्सवेल, ठीक है, क्योंकि यहाँ से एमसीक्यू बनता है और हर एक क्लास में आपको हमारे द्वारा ये बताया जाता है, ठीक है बच्चों। तो इस क्लास में हम लोग इस चैप्टर को पूरा अच्छे से डिस्कस करेंगे, हर एक चीज़ को बहुत ही अच्छे तरीके से समझेंगे, ताकि जब इनसे रिलेटेड आपके एग्जाम में बच्चों आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, मतलब एमसीक्यू आएगा, एक्सट्रैक्ट बेस्ड क्वेश्चन होंगे, शॉर्ट लॉन्ग, तो आप आसानी से कर पाएंगे, अपने ओन वर्ड्स में भी आंसर को लिख पाएंगे आप। लेकिन इसके पहले मैटर करता है कि आप एक बार जो है आप इस चैप्टर को समझें ताकि आपको कोई भी प्रॉब्लम ना हो। तो हम लोग चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले बच्चों थोड़ा सा एक्स्ट्रा जान लेते हैं कि आखिर इस चैप्टर में है क्या, किसके बारे में बात की गई है। तो आपको ये चैप्टर है बच्चों, नाम क्लियर है, Mijbil the Otter, और रिटन बाय गेविन मैक्सवेल। तो यहाँ इस चैप्टर में बच्चों गेविन मैक्सवेल, जो कि इस चैप्टर में बच्चों ये देखिए ये राइटर भी हैं और ध्यान में रखिएगा कि ये नैरेटर भी हैं। नैरेटर को हिंदी में बोले तो क्या होता है बच्चों, कथावाचक, जिन्होंने खुद से अपनी सच्ची घटना बताई है इस चैप्टर में। किसने बच्चों, गेविन मैक्सवेल ने, ठीक है। तो क्या होता है पहले सुनिएगा, क्या होता है कि जो है गेविन मैक्सवेल जो नैरेटर हैं, इन्होंने जॉनी नाम का एक कुत्ता पाल रखा था। उस कुत्ते का क्या नाम था, ध्यान में रखिएगा, जॉनी नाम था, ठीक है। और उससे इतना ज़्यादा उनका लगाव हो गया था कि कुछ समय बाद किसी कारणवश उसकी डेथ हो जाती है, मतलब उस डॉग की डेथ हो जाती है। और उसकी डेथ हो जाने से, मतलब उसके मर जाने से उनको इतना ज़्यादा दुख होता है, किसको बच्चों, गेविन मैक्सवेल को। तो गेविन मैक्सवेल को इतना ज़्यादा दुख होता है, मतलब वो इतना दुखी हो जाते हैं कि उन्होंने दोबारा कोई भी डॉग पालने का नहीं सोचा था, कि मतलब उन्होंने निश्चय कर लिया था कि अब वो दोबारा कभी कोई भी डॉग नहीं पालेंगे। लेकिन एक पालतू कुत्ते के बिना बच्चों उनका जीवन अधूरा सा था। किसका, गेविन मैक्सवेल का। तो वो क्या करते हैं कि कुछ समय बाद वो निश्चय कर लेते हैं कि कोई एक अन्य जानवर पालेंगे, मतलब एक कोई दूसरा जानवर पालेंगे, वो अपने साथ में उसको पेट के रूप में मतलब रखेंगे। और वो क्या होता है बच्चों, ऑटर, ठीक है, ऑटर नाम का जानवर होता है। और ऑटर को हिंदी में बोले तो बच्चों क्या होता है, ऊद बिलाव, आपने नाम सुना होगा। और वो दिखने में कैसा होता है, आपको ये दिख रहा है, ठीक है, इमेज यहाँ पर दिख रही है कि उन्होंने जो दूसरा जानवर पाला बच्चों वो क्या था, ऑटर था, मतलब ऊद बिलाव था, और वो देखने में ऐसा लगता था, ठीक है। तो आपको ये इमेज में दिख रहा है। अभी हम लोगों ने पीछे बच्चों थंबनेल में भी वो देखा था स्टार्टिंग में कि ये देखिए आपको, ठीक है। तो इमेज एक बार देख लीजिए, ताकि आपको पता चले कि नहीं हाँ ये जो है अगर आपने पहले नहीं देखा है तो आपको क्लियर हो जाए कि हाँ ये ऑटर है, ठीक है। तो इतनी बात क्लियर है बच्चों कि उसके बाद वो जो एक जानवर पालते हैं वो क्या होता है, ऑटर होता है, और उसका नाम क्या रखते हैं, Mijbil, ठीक है। तो Mijbil नाम का एक ऑटर पालते हैं। तो यहाँ से आपकी इतनी चीजें क्लियर हुई कि जो ऑटर था उसका नाम वो क्या रखते हैं, Mijbil, और कभी-कभी उसको प्यार से कैसे बुलाते हैं, मिज बुलाते हैं, ठीक है। तो अब चैप्टर में हम लोग पढ़ेंगे कि कैसे उनको ऑटर मिलता है, किसके द्वारा उसे उन्हें मिलता है और किस तरह से उनका इतना ज़्यादा लगाव उस ऑटर के साथ में बढ़ जाता है। तो हर एक चीज़ को चैप्टर में अच्छे से समझेंगे और वहीं से आपका क्वेश्चन बनेगा बच्चों एग्जाम में, ठीक है। जो भी क्वेश्चन आएंगे आपके एग्जाम में चैप्टर से रिलेटेड वहीं यहीं से आपको मिलेंगे, इसलिए बस एक बार हमारे साथ इस चैप्टर को समझने की कोशिश करिएगा। तो अभी चैप्टर शुरू करने से पहले इतनी बातें आपको क्लियर हो गई हैं, तो हम लोग आते हैं अपने फर्स्ट पॉइंट पर, इस चैप्टर के फर्स्ट पॉइंट पर आते हैं। और बच्चों हम लोग शॉर्ट में ही इसको समझेंगे, लेकिन जितने भी हम लोग ये लाइंस पढ़ेंगे मतलब लाइन टू लाइन इसका वो आ, समझेंगे कि क्या है, क्या बताया गया है, और हर एक लाइन इंपॉर्टेंट होगी आपके लिए, क्योंकि वहां एक क्वेश्चन का आंसर आपको छिपा हुआ मिलेगा। तो चलिए अब स्टार्ट कर लेते हैं हम लोग, है ना। क्या है बच्चों, choosing an otter as pet. जब गेविन मैक्सवेल जो नैरेटर होते हैं वो डिसाइड करते हैं कि उन्हें अब ऑटर पालना है, तो क्या है, choosing an otter as pet, एक पालतू के रूप में ऑटर का चयन करना, ठीक है। जब वो उसे चुनते हैं तो क्या है बच्चों, चलिए देखते हैं। Maxwell travel to southern Iraq in 1956। 1956 में मतलब 1956 में जब गेविन मैक्सवेल जो कि नैरेटर हैं बच्चों, है ना, उन्होंने सदर्न इराक की यात्रा की। कब की थी बच्चों, 1956 में। तो यहां भी ध्यान रखिएगा, ठीक है, क्वेश्चन बनता है तो ये टाइम पीरियड जरूर ध्यान में रखिएगा। और कहाँ की यात्रा करी थी, सदर्न इराक की, ठीक है। He decided, he decided to keep an otter as a pet. और फिर वहीं से उन्होंने निश्चय किया बच्चों कि उन्होंने मतलब डिसाइड कर लिया, उन्होंने निश्चय कर लिया कि जो है वो एक ऑटर को पालतू के रूप में रखेंगे, ठीक है। मतलब उन्होंने रखना चाहा एक ऑटर को, ऑटर मतलब ऊद बिलाव को पालना चाहा पेट के रूप में। फिर आगे क्या है, as his native place of living Camusfeverna, ठीक है, ये भी ध्यान में रखिएगा। जो राइटर थे मतलब जो नैरेटर हैं बच्चों गेविन मैक्सवेल, उनका जो नेटिव प्लेस था, नेटिव प्लेस का अर्थ समझते हैं आप क्या होता है, जो उनका निवास स्थान था, मतलब जहां पर वो रहते थे, तो वो क्या था बच्चों, केमसफेरना। केमसफेरना had much water around, so मतलब उसके जो चारों ओर मच वाटर मतलब पर्याप्त पानी भी था। सो इसीलिए an otter was suitable for the experiment, इसीलिए जो ऑटर था बच्चों वो एक्सपेरिमेंट के लिए क्या था, सुटेबल था, मतलब वो बिल्कुल उसके लिए सही था, वो कंडीशन भी उसके लिए पर्याप्त थी, मतलब उसी के अनुसार थी, ठीक है। तो बस इतनी बात क्लियर है कि हम लोगों ने यहाँ पर देखा कि जो गेविन मैक्सवेल नैरेटर हैं बच्चों, उन्होंने सदर्न इराक की 1956 में यात्रा की, वहीं से उन्होंने निश्चय किया कि वो ऑटर को एक पालतू मत-, मतलब पालतू के रूप में रखेंगे, मतलब अपने पास वो उन्होंने उसको पालना चाहा, ठीक है। अब आगे देख लेते हैं क्या है बच्चों। Maxwell mentioned about his wish, और फिर क्या करते हैं, wish to keep an otter as a pet to his friend. उसके बाद क्या होता है कि जो मैक्सवेल है बच्चों, गेविन मैक्सवेल, उन्होंने मेंशन किया, मतलब उल्लेख किया, इस बात को जाहिर किया कि वो है ना किसके बारे में, अबाउट ऑटर, हिज विश, मतलब अपनी इच्छा के बारे में उन्होंने अपने मित्र से, हिज फ्रेंड, अपने मित्र से उन्होंने क्या किया, मेंशन किया कि वो एक ऑटर को पालना चाहते हैं, मतलब पेट के रूप में पालना चाहते हैं। तो वो अपने मित्र से जिक्र करते हैं कि वो जो है ऑटर पालना चाहते हैं। फिर आगे क्या होता है कि हिज फ्रेंड सजेस्टेड हिम, और फिर जो उनके मित्र होते हैं बच्चों, उन्होंने उन्हें सजेस्ट किया, मतलब एक सलाह दी, हिम किसे, गेविन मैक्सवेल को, to take an otter from Tigris marshes. Place का नाम जरूर ध्यान में रखिएगा बच्चों, कि उन्होंने क्या उन्हें सलाह दिया कि आप जो है एक ऑटर कहाँ से ले सकते हैं, टिग्रिस मार्सेस से, as they were common at that place and were often domesticated by the Arabs. तो वो क्या कहते हैं जी, देखिए जब गेविन मैक्सवेल अपनी इच्छा को अपने मित्र के सामने रखते हैं कि वो ऑटर पालना चाहते हैं, तो वो उन्हें क्या सजेस्ट करता है, मतलब उनके जो मित्र होते हैं उन्हें सजेस्ट करते हैं कि आप जो है टिग्रिस मार्सेस से ऑटर ले सकते हैं बहुत ही आसानी से, क्योंकि they were common at the place, क्योंकि उस स्थान पर वो बिल्कुल कॉमन थे, जैसे मच्छर वगैरह नहीं वो थे, मतलब वहां पर वो अधिकतर वो पाए जाते थे और वहां पर वो कॉमन ही बिकते थे, मतलब इतना ज्यादा मुश्किल नहीं था वहां से ऑटर को लेना। तो आई थिंक इतनी बात आपको समझ में आ रही होगी, ठीक है। फिर क्या है कि ऑफन वहां पर were often domesticated by the Arabs, जो कि अरब्स के द्वारा, है ना, मतलब अरब, अरब के जो मतलब लोग थे, अरबों के द्वारा, अरबों के द्वारा उन्हें डोमेस्टिकेटेड किया जाता था, मतलब पा, पाला जाता था, ठीक है। तो वहां पर मतलब टिग्रिस मार्सेस में ऑटर जो है बहुत ही कॉमनली वहां पर बिकते थे, मतलब मिलते थे, आसानी से वहां मिल सकते थे उस स्थान पर। तो क्योंकि अरब्स के द्वारा वहां पर क्या किया जाता था, उनको पाला जाता था। तो यहाँ पर इतनी बात क्लियर है बच्चों। आगे क्या है कि Maxwell and his friend, Gavin Maxwell और उसके जो मित्र थे, ठीक है, and his friend were going to Basra to consulate general, है ना। वो कहाँ जाते हैं, वर गोइंग टू, वो जा रहे थे कहाँ, बसरा नामक एक स्थान था जहां जा रहे थे कॉन्सुलेट जनरल। ये क्या था बच्चों, the office of consul general, एक मतलब ऑफिस जा रहे थे बसरा नाम के स्थान पर, एक ऑफिस में जा रहे थे कॉन्सुलेट जनरल, ठीक है। उसके बाद क्या होता है कि to collect and answer their mail from Europe, मतलब यूरोप से, यूरोप से वो बसरा के लिए जा रहे थे। क्यों जा रहे थे, अपने मतलब जो मेल को कलेक्ट करने के लिए, यूरोप से बसरा जा रहे थे कॉन्सुलेट जनरल ऑफिस, है ना। क्यों जा रहे थे? क्योंकि उन्हें अपने मेल को क्या करना था, कलेक्ट करना था ना, collect and answer their mail. वो अपने मेल को कलेक्ट करना था उन्हें और उनका आंसर देना था, इसलिए वो बसरा से यूरोप जा रहे थे। यहाँ पर इतनी बात क्लियर है, ठीक है। आगे देखिए, there they found that Maxwell's friends mail had arrived. यहाँ क्या होता है कि देयर वहां पर they found that Maxwell friends mail had arrived, वहां पर उन्होंने पाया कि जो मैक्सवेल के मित्र थे उनका मेल आ चुका था, है ना, उनका मेल आ चुका था। बट मतलब यहाँ पर लेकिन the Maxwell's mail did not had arrived, लेकिन जो मैक्सवेल का मेल था वो नहीं पहुंचा था, वो समय से नहीं आया था वहां पर। तो यहाँ पर देखिए बच्चों, हम लोगों ने ये पढ़ा, इसमें मतलब ये समझा कि जब गेविन मैक्सवेल ने पेट के रूप में ऑटर को लेना चाहा तो को-, मतलब कैसी वो स्थिति होती है जब उन्होंने निश्चय किया था। तो वो जब 1956 में यूरोप की, यूरोप के लिए नहीं बच्चों, सदर्न इराक के लिए क्या करते हैं, वहां की जब यात्रा की तो वहीं पर निश्चय करते हैं और अपने मित्र से अपनी बात को साझा करते हैं कि वो ऑटर पालना चाहते हैं। तो वो उन्हें सजेस्ट करते हैं कि आप टिग्रिस मार्सेस से बड़े आराम से ऑटर ले सकते हैं क्योंकि वहां पर ये कॉमनली जो है वहां मिलते हैं, मतलब बहुत ही आसानी से मिल जाते हैं और जो कि अरब्स के द्वारा क्या किया जाते थे, पाले जाते थे। अब आगे देख लेते हैं बच्चों, देखिए अगर उन्हीं बच्चों को ये थोड़ा सा समझ में आएगा जो वास्तव में यहाँ पढ़ने के लिए आए हैं, मतलब समझना चाहते हैं। और अगर एक बार आपने इस चैप्टर को बच्चों अच्छे से समझ लिया तो यकीन मानिए जब आपके सामने क्वेश्चन आएगा ना, उसका आंसर आपको करना होगा तो आप तुरंत आंसर कर पाएंगे। लेकिन अगर आपने अच्छे से पढ़ा नहीं है तो आप आंसर नहीं कर पाएंगे, है ना। तो अभी हम लोगों ने कुछ मेन पॉइंट को अच्छे से क्लियर किया। अब क्या है आगे, मैक्सवेल्स मेल अराइव। अब क्या होता है कि जो मैक्सवेल, गेविन मैक्सवेल जो कि नैरेटर होते हैं इस चैप्टर के, तो क्या करते हैं कि उनका जो मेल है बच्चों वो अराइव्स, पहुंच जाता है। कैसे पहुंचता है, कैसी कंडीशन होती है उसको देख लेते हैं। तो Maxwell send a message to England, जो मैक्सवेल है उन्होंने इंग्लैंड एक मैसेज भेजा, ठीक है, वो संदेश भेजते हैं because, क्योंकि his mail had not arrived, क्योंकि अभी तक उनका जो मेल था वो नहीं पहुंचा था, है ना, नहीं आया था। फॉर थ्री डेज, तीन दिनों तक, तीन दिनों तक देयर वाज नो रिप्लाई। और फिर जब वो मतलब यहाँ पर है कि वो मैसेज करते हैं क्योंकि उनका जो मेल नहीं आया था और तीन दिनों तक कोई रिस्पॉन्स नहीं आता है, है ना, देयर वाज नो रिप्लाई, कोई रिप्लाई नहीं आता है, कोई रिस्पॉन्स नहीं आता है। फिर क्या है, ही try to make a phone call, वो फोन कॉल करने के लिए क्या करते हैं, प्रयास करते हैं, बट यहाँ पर लेकिन ड्यू टू सम प्रॉब्लम्स, लेकिन कुछ परेशानियों की वजह से he was not able to get through, लेकिन वो क्या हुए कि मतलब वो एबल नहीं हो पाए। मतलब उन्होंने पहले क्या होता था उस टाइम पर कि अगर फ़ोन कॉल भी करना होता था 24 घंटे पहले ही वो करना होता था, मतलब उससे बुक करना होता है कि वो कॉल करना चाहते हैं पहले टाइम में, ठीक है। तो इसके लिए वो मतलब कुछ समस्याओं की वजह से वो जो है कनेक्ट नहीं कर पाए। अब फिर क्या होता है बच्चों, फाइनली अंततः after 5 days his mail arrived, मतलब आफ्टर 5 डेज, 5 दिनों के बाद उनका मेल जो है आ जाता है, पहुँच जाता है। तो यहाँ तक हम लोगों ने इतना समझा कि मतलब वो प्रयास करते हैं, उनका मेल कितने दिनों बाद आता है बच्चों, 5 डेज, ठीक है। ये भी ध्यान में रखिएगा क्योंकि यहाँ से भी आपको मिलेगा एमसीक्यू, ठीक है। तो 5 दिनों बाद उनका जो मेल है वो उन्हें मिलता है, मतलब, ठीक है, मैसेज। आगे क्या है बच्चों इसी में, when he went to his room, room, ठीक है, जब वो फिर अपने कमरे में गए, गए टू रीड इट, मतलब फिर, अ, जब उन्हें वो उनका मेल मिल जाता है और फिर जो है वो पढ़ने के लिए अपने कमरे में जाते हैं, अपने कमरे में जाते हैं जैसे ही पढ़ने के लिए। अब ध्यान दीजिएगा क्या होने वाला है आगे, ठीक है। तो he found two Arab sitting on the floor, तो उन्होंने उस कमरे में पाया है ना, he found two Arab sitting on the floor, की मतलब दो अरब, दो अरब लोग जो है सिटिंग बैठे हुए थे ऑन द फ्लोर, ऐसे फर्श पर दो, अ, अरब्स बैठे हुए थे। एट हिज फ्रंट डोर, मतलब उसके फ्रंट में ही, जो दरवाजे थे उसके फ्रंट में ही बैठे थे। With an otter in a sack, sack का अर्थ होता है बच्चों बैग, बैग मतलब यहाँ कौन सी वाली बैग, जैसे बोरी होती है ना, तो बोरी में उस ऑटर को उन्होंने पैक करके रखा हुआ था। और जब मतलब ये गेविन मैक्सवेल वो मेल पढ़ने के लिए अपने कमरे में जाते हैं तो वो अपने कमरे में पाते हैं कि दो अरब्स जमीन पर बैठे हुए होते हैं उस बोरी के सामने, ठीक है। अब क्या होता है, they handed the bag to him and told that it was for him. वो क्या करते थे हैं, हैंडेड मतलब उनके हाथ में वो पकड़ा देते हैं बोरी को, ठीक है, उसी बैग को पकड़ा देते हैं टू हिम, किसे बच्चों, गेविन मैक्सवेल को, एंड टोल्ड, और उनसे बोला दैट कि इट वॉज फॉर हिम, कि मतलब यह उनके लिए है। दो अरब्स जब उनके कमरे में उनको बैठे हुए मिलते हैं बच्चों, तो क्या होता है कि वो उनके हाथ में उस बोरी को पकड़ा देते हैं गेविन मैक्सवेल के और बोलते हैं कि ये आपके लिए है। अच्छा, उसे अब भेजा किसने होता है ये अभी हम लोग पढ़ने वाले हैं। तो देखिए अभी पढ़ने से ही पहले आपको यहाँ पर कर दें कि आखिर वो भेजता कौन है उन दो अरब्स को, उस बोरी में ऑटर पैक करके कौन भेजता है, तो उनके मित्र ही भेजते हैं, ठीक है, वो भेजते हैं। और क्या है मतलब अब वही हम लोग पढ़ने जा रहे हैं, द ऑटर अराइव्स, अब वो पहुँच चुका था ऑटर, है ना, तो उनके जो मित्र होते हैं बच्चों वही उनके लिए भेजते हैं क्योंकि उनका वो पहले ही मिल चुका होता है, और जो मतलब गेविन मैक्सवेल होते हैं उनका मेल 5 दिनों बाद मिलता है उनको, ठीक है। तो क्या है, as the sack सैक मतलब क्या होता है बच्चों, वही बैग, ठीक है। जब उन्होंने उस बैग को ओपन किया, मतलब खोला, किसने, गेविन मैक्सवेल ने जब उस बैग को खोला बच्चों, तो एक creature that looked like a dragon came out. तो उसे बाहर कैसे निकला, एक क्रीचर, मतलब ऐसा क्रीचर जो कि दिखने में कैसा लग रहा था बच्चों, ड्रैगन की तरह लग रहा था। अब ड्रैगन आप जानते होंगे कैसे छोटा जो एनिमल होता है, है ना, तो वो वैसा ही दिखने में लग रहा था, एक small dragon, like small dragon. Okay, he named it Mijbil. फिर क्या करते हैं कि जो गेविन मैक्सवेल होते हैं उसका नाम क्या रख देते हैं बच्चों, मिजबिल रख देते हैं। अब जितने पॉइंट हमें मिलने वाले हैं सभी इंपॉर्टेंट हैं। तो यहाँ तक देखिए इतनी बात क्लियर है कि जब दो अरब उनके कमरे में बैठे हुए मिलते हैं और बोरी को जब वो खोलते हैं, जैसे ही गेविन मैक्सवेल ने उस बोरी को ओपन किया तो वहां पर उसमें क्या होता है कि एक स्मॉल ड्रैगन लाइक एनिमल होता है, वो दिखने में कैसा लगता है, ड्रैगन जैसा लगता है, ठीक है। इमेज अभी आपको मैंने दिखाई थी। और फिर गेविन मैक्सवेल उसका नाम रख देते हैं मिजबिल, है ना, इसीलिए चैप्टर का नाम क्या है, Mijbil the Otter, मतलब मिजबिल नाम का एक ऑटर। अभी क्या है, अकॉर्डिंग टू मैक्सवेल, मैक्सवेल के अनुसार Mijbil's species was unknown to science. Maxwell के अनुसार साइंस में अननोन था, मतलब विज्ञान में अनजान था उसके, उसकी स्पीसीज, मतलब जो उसकी प्रजाति थी, प्रजाति थी बच्चों, वो क्या थी, अननोन थी, मतलब अनजानी थी, ठीक है। Zoologist, the zoologist named him, और जो जूलॉजिस्ट होते हैं बच्चों उन्होंने उसका नाम रखा, क्या नाम रखा, ध्यान से सुनिएगा, लुट्रोगेल परस्पिसिलट्टा मैक्सवेल, ठीक है, ये, ये नाम पूरा रखा, लुट्रोगेल परस्पिसिलट्टा मैक्सवेल। ओके, तो यहाँ पर ये नाम जरूर ध्यान में रखिएगा क्योंकि एमसीक्यू हंड्रेड परसेंट बन, बनेगा यहाँ से बच्चों, ठीक है। तो मैक्सवेल्स ऑटर, मतलब जो मैक्सवेल के ऑटर का नेम जूलॉजिस्ट ने ये रखा। ओके, तो अब आगे देखते हैं बच्चों हम लोग कि मिजबिल्स एक्टिविटीज, अब उसकी एक्टिविटीज क्या थी, मतलब कैसी उसकी गतिविधियां थी, वो क्या करता था, ठीक है। अब फटाफट देखते हैं। फॉर द फर्स्ट 24 आवर्स, अब क्या होता है कि शुरुआत के जो 24 घंटे होते हैं बच्चों, है ना, शुरुआत के 24 घंटे में Mijbil was neither unfriendly nor friendly, ना तो वो शत्रु जैसा व्यवहार करता है और ना ही मित्र के जैसा व्यवहार करता है, ना ही मित्रवत होता है और ना ही वो शत्रु के जैसा क्या करता है, बिहेव करता है, ठीक है। फिर आगे क्या है, he slept on the floor, और वो क्या करता है कि फर्श पर ही सो जाता है। मतलब शुरुआत में क्या होता है कि वो शुरुआत के 24 घंटे बिल्कुल शांत होता है, ना ही मतलब वो मतलब कुछ अच्छा बिहेव नहीं करता है गेविन मैक्सवेल के साथ में। फिर क्या है बच्चों, but on the second night, लेकिन दूसरी रात, मतलब पहली रात तो होता है कि वो क्या करता है कि जमीन पर ही सो जाता है, फ्लोर पर ही सो जाता है, और बट द सेकेंड नाइट, लेकिन दूसरी रात में Mijbil came on the bed, वो क्या करता है कि बेड में आ जाता है अपने आप से, मतलब खुद से बेड में आ जाता है। And slept between the narrator's knees, और खुद से मतलब अपने आप वो बेड पर आ जाता है और नैरेटर के नीज मतलब जो उसके घुटने होते हैं उसके बीच में सो जाता है। ठीक है, तो वही लिखा हुआ है कि बिटवीन द नैरेटर्स नीज, क्या कर देता है कि स्लेप्ट, है ना, सो जाता है, खुद से ही सो गया। अभी क्या है, he started taking interest in his surrounding, और फिर वो धीरे धीरे जो है इंटरेस्ट लेना शुरू करता है। ही स्टार्टेड, उसने शुरू कर दिया था टेकिंग इंटरेस्ट, मतलब इंटरेस्ट लेना, रुचि लेना, ठीक है, शुरू कर दिया था इन हिज अराउंडेड सराउंडिंग्स, मतलब अपने जो उसकी सराउंडिंग्स थी वहाँ पर उसने फिर धीरे धीरे इंटरेस्ट लेना शुरू कर दिया था, मतलब अपने चारों ओर अपने वातावरण में वो शुरू कर दिया था उसने इंटरेस्ट लेना। He would spend most of his time playing in water, लेकिन मोस्ट ऑफ हिज टाइम मतलब वो अपना अधिकतर समय किसमें, प्लेइंग इन वाटर, पानी में खेलने में बिता देता था अपना मोस्ट समय, मतलब ज्यादातर उसे क्या था, पानी में खेलना पसंद था। पानी में खेलना ऐसे पसंद था बच्चों, अगर ऐसे, अ, किसी उसमें पानी रखा हुआ है तो वो उसे शांत नहीं देख सकता था, मतलब या तो उसमें छपछपाहट ऐसे करना या फिर पानी को ऐसे गिराना या मतलब जो भी। और यहाँ तक कि उसने ये भी सीख लिया था कि जब वो गेविन मैक्सवेल को वॉशरूम में वो टैप को खोलते हुए देखता था तो उसने मतलब ये भी सीख लिया था कि वो अपने आप से टैप को घुमा के खोल भी लेता था। कौन बच्चों? ऑटर, ऊद बिलाव, है ना, जो उसका पालतू था। फिर क्या है बच्चों, मिजबिल बिकम्स फ्रेंडली। अब जो मिजबिल था मतलब जो ऑटर था वो धीरे धीरे मित्रवत होने लगा था, है ना, बिकम्स फ्रेंडली हो गया था वो। चलिए क्या है, विद इन वेरी लेस टाइम, बहुत ही कम समय में ही बिकेम वेरी फ्रेंडली, वो बहुत ही मित्रवत हो गया था। ही फॉलोड मैक्सवेल, फिर धीरे धीरे क्या किया उसने, मैक्सवेल को फॉलो करना शुरू किया। When he called his name, जब मतलब वो उसका नाम बुलाते थे मिजबिल, या प्यार से उसको कभी-कभी शॉर्ट, अ, तरीके से क्या बोलते थे, मिज भी बोलते थे, मिज, ठीक है। तो जब वो उसको न, उसका नाम बुलाते थे, पुकारते थे, तो वो क्या करता था, उसको फॉलो करता था। कौन? ऑटर। चलिए, Mijbil would also play with a rubber ball like a football player. Mijbil जो था बच्चों, Mijbil would also play with rubber ball, वो हमेशा किससे खेलता था, रबर बॉल के साथ खेलता था, लाइक ए फुटबॉल प्लेयर, ऐसा खेलता था कि जैसे कोई फुटबॉल प्लेयर है, ठीक है, तो इस प्रकार से खेलता था। आगे क्या है बच्चों, taking Mijbil back to home. अब जो है अभी तक क्या था कि जब उसके मित्र दो अरब के द्वारा एक सैक में मतलब बोरी में भर करके ऑटर को गेविन मैक्सवेल के पास मतलब उसको भेजते हैं। अब गेविन मैक्सवेल को उनका वो ऑटर मिल जाता है, फिर वो उसके साथ धीरे-धीरे अपना मतलब माहौल क्रिएट करने लगते हैं कि वो शुरुआत के 24 घंटे कोई भी इंटरेस्ट नहीं लेता है। फिर धीरे-धीरे क्या करता है कि पहले दिन तो उसने मतलब ज़मीन पर ही वो सो गया, फिर दूसरे दिन क्या हुआ कि खुद से आ गया, है ना, उनके पास लेटने के लिए।
और अब वक्त आ गया था बच्चों कि गेविन मैक्सवेल को अपने घर जाना था, है ना, घर जाना था। तो taking Mijbil back to home, अब जो है मिजबिल को घर वापस ले जाना था, मतलब जहां पर गेविन मैक्सवेल का घर था वहां पर उनको वापस जाना था, मतलब लंदन, है ना, लंदन उनको वापस जाना था। तो आफ्टर पासिंग सम डेज, कुछ दिन बिताने के बाद, मतलब इन बसरा, तो अभी तक ये लोग कहाँ थे बच्चों, बसरा में थे, है ना। तो बसरा में कुछ दिन बिताने के बाद Maxwell decided to go back England, मतलब फिर वो जो है डिसाइड करते हैं कि वो उन्हें इंग्लैंड वापस जाना है, ठीक है। He knew that the British airline would not allow him to carry an animal to London. उन्हें पता था, मतलब ही न्यू, वो जानते थे दैट कि द ब्रिटिश एयरलाइन, जो ब्रिटिश एयरलाइन है बच्चों, है ना, ब्रिटिश एयरलाइन, एयरलाइन उन्हें अलाउ नहीं करेगी, मतलब अनुमति नहीं देगी to carry an animal London, मतलब लंदन अपने साथ जानवर को ले जाने की अनुमति नहीं देगी। कौन बच्चों? ब्रिटिश एयरलाइन। वो ऐसा पहले से जानते थे। फिर वो क्या करते हैं, आप सुनिएगा। सो इसीलिए ही booked the flight to Paris on another airline, इसलिए वो पेरिस तक क्या करते हैं, एक दूसरी एयरलाइन को बुक करते हैं, ठीक है। And from Paris to London, फिर उसके बाद पेरिस से लंदन के लिए, ऐसे मतलब कि ताकि वो अपने साथ में ऑटर को ले जा सके। आगे क्या होता है, as told by the airline, ऐसा मतलब एयरलाइन के द्वारा बताया गया, the narrator prepared an 18 inch square box. अब वो क्या करते हैं, जो नैरेटर होते हैं बच्चों गेविन मैक्सवेल, वो 18 इंच का एक चौकोर ऐसे बॉक्स टाइप का तैयार करवाते हैं, है ना, तैयार करवाते हैं फॉर मिजबिल। किसके लिए बच्चों? मिजबिल के लिए। So that he could be kept as his feet, मतलब किस लिए करते हैं कि ताकि वो उसको अपने पैरों पर ऐसे करके रख सके। मतलब ये देखिए ब्रिटिश एयरलाइन के द्वारा अनुमति नहीं दी जाएगी, इसलिए वो ऐसा पहले जानते थे, तो इसलिए ना उन्होंने अनदर फ्लाइट को बुक किया था। और फिर उसके बाद 18 इंच का बच्चों एक बॉक्स बनवाया था, और वो बॉक्स में उसे रखने के लिए, किसे, ऑटर को, ताकि वो पैक कर लेंगे। पैक करने के बाद जब वो बैठेंगे तो अपने घुटनों पर वो बॉक्स को रख सकेंगे, ठीक है। तो वो क्या करते हैं, एक बॉक्स को प्रिपेयर कराते हैं। अब आगे क्या होता है देखिए, मिजबिल एंड द बॉक्स। अब जो मिजबिल था बच्चों, है ना, ऑटर था, एंड द बॉक्स, और जो वो बॉक्स था, आप देखिए क्या होता है, क्या होता है कि Maxwell put Mijbil in box an hour before he had to go the airport and left for his meal. क्या होता है कि Maxwell put Mijbil in box an hour before, मतलब जाने के एक घंटे पहले ही उस बॉक्स में उस ऑटर को पैक कर देते हैं, मतलब उसमें एक घंटे पहले ही उसे पैक कर देते हैं। एंड उसके बाद देखिए he had to go to airport, और फिर वो एयरपोर्ट चले जाते हैं, लेफ्ट फॉर हिज मील, मतलब अपने भोजन के लिए फिर वो एयरपोर्ट पर चले जाते हैं। मतलब जाने के एक घंटे पहले उन्होंने उस बॉक्स को, बॉक्स में उसको पैक कर दिया।
When he returned he saw that blood had come out of the box. और फिर जब वो वापस आए उन्होंने देखा कि उस बॉक्स से ब्लड, है ना, मतलब खून जो था, रक्त, कम आउट द बॉक्स, वो बॉक्स से बाहर आ रहा था थोड़ा थोड़ा सा, है ना। तो वो देख के भी हैरान हो जाते हैं। मैक्सवेल ओपन द बॉक्स, और फिर जब जैसे ही मैक्सवेल, गेविन मैक्सवेल ने उस बॉक्स को खोला, and he found Mijbil covered in blood, और फिर उन्होंने देखा कि जो मिजबिल है वो ब्लड से क्या है, covered है, मतलब खून से लथपथ उन्होंने उसको देखा। Only 10 minute were left for the flight, अब मात्र 10 मिनट ही उनके फ्लाइट के लिए भी बचे थे। तो अब वो करते क्या, उन्होंने क्या किया कि and the airport was 5 miles away, और जो एयरपोर्ट था वो 5 मील क्या था, दूर था वहाँ से। So he hurriedly put Mijbil in box and took a taxi for the airport. फिर क्या करते हैं कि उन्होंने फिर से जल्दी से उसको वैसे ही पूरा पैक कर दिया, क्योंकि द-, उन्हें, अ, मतलब वो फिर क्या करते हैं कि टैक्सी के द्वारा फिर जल्दी से वहाँ पर पहुँचते हैं, और टैक्सी ड्राइवर जो होता है वो इतनी तेज़ जो है चला करके ले जाता है कि मतलब ताकि वो समय पर वहाँ पर पहुँच सके। तो ऐसा होता है इसमें कि ठीक है, तो जब वो 1 घंटे पहले ही बच्चों उसको कवर करके रख देते हैं, और फिर जब वो क-, खा-, मतलब भोजन के बाद वहाँ वापस आते हैं, उन्होंने देखा कि वो बॉक्स से बाहर ब्लड निकल रहा था। तो वो जैसे ही उसको खोल के देखते हैं उसमें वो खून से लथपथ होता है, लेकिन उनकी फ्लाइट भी छूट जाती, तो वो क्या करते हैं उसको बाहर नहीं निकालते हैं, वो जल्दी से फिर से दोबारा वैसे ही पैक कर लेते हैं और लेकर के टैक्सी से जल्दी वो एयरपोर्ट के लिए जाते हैं। ठीक है, अभी क्या होता है आगे, मिजबिल इन फ्लाइट। अब जो मिजबिल था बच्चों इन फ्लाइट में, अब फ्लाइट में क्या होता है देखिए, फ्लाइट में क्या होता है, when Maxwell reach the airport, जब मैक्सवेल जो है एयरपोर्ट पहुँचते हैं, द फ्लाइट ऑफिशियल, मतलब जो वहाँ के फ्लाइट ऑफिशियल होते हैं, एंग्रीली मतलब गुस्से से, took him to his flight. वो क्या करते हैं कि जो फ्लाइट ऑफिशियल होते हैं बच्चों, एंग्रीली मतलब गुस्से से उन्हें क्या करते हैं, देखते हैं, है ना। टुक किससे बच्चों, गेविन मैक्सवेल को, क्यों, क्योंकि वो जो इतना लेट हो जाते हैं। फिर क्या है कि Maxwell had booked the front seat for him, लेकिन जो मैक्सवेल है उन्होंने अपनी फ्रंट सीट को बुक कर रखा था, आगे की सीट को। He covered the floor around his seat और around his seat with newspaper, और उन्होंने अपनी सीट को न्यूज़पेपर से covered कर लिया था, मतलब चारों ओर से ढक लिया था। अब आगे क्या होता है बच्चों, he gave the parcel of fish to the air hostess for the otter, मतलब वो जो ऑटर के लिए फिश का पार्सल लेकर के आए थे वो एयर होस्टेस को दे देते हैं कि वहाँ की जो एयर होस्टेस होती हैं उनको ये दे देते हैं रखने के लिए। He advised him to keep his pet on his knees, फिर वो उन्हें एडवाइस करती हैं, सलाह देती हैं कि अपने घुटनों पर इस ऑटर के बॉक्स को आप रख सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर इतनी बात क्लियर है बच्चों। फिर क्या होता है, हाँ, तो देखिए यहाँ पर जब हम लोगों ने इतना देखा कि उस फ्लाइट में ऐसा होता है कि वो अपनी आगे की फ्रंट की सीट को बुक करते हैं, बुक करने के बाद उसको अखबार से, न्यूज़पेपर से चारों ओर से ढक लेते हैं, है ना, और जो वो फिश का पार्सल होता है वो एयर होस्टेस को दे देते हैं। फिर थोड़ी देर बाद क्या होता है कि उससे ना वो खुद ही निकल आता है, वो अचानक से, कौन बच्चों, ऑटर, है ना, वो निकल आता है और पूरे जो एरोप्लेन में क्या हो जाती है, भगदड़ मच जाती है, मतलब सभी डर जाते हैं। एक, एक औरत तो उस सीट पे ऐसे खड़ी हो गई उसके, और वो चूहा चूहा कह के बोलने लगी। फिर लेकिन धीरे से जो ऑटर होता है वो मैक्सवेल के पास आ जाता है और उनके घुटनों को और ऐसे करके नाक को उनके क्या करने लगता है, सहलाने लगता है। कौन बच्चों, ऑटर, है ना। फिर वहां थोड़ा सा शांति हो जाती है। अब आगे क्या होता है कि Mijbil इन लंदन, जब Mijbil जो है वहां पहुंच जाता है, मतलब लंदन पहुंच जाता है मैक्सवेल के प्लेस पर, है ना, उनके घर जब वो पहुंच जाता है तो क्या है कि Maxwell and Mijbil stayed in London for a month, मतलब एक महीने कम से कम दोनों क्या होते हैं, साथ में रहते हैं। कौन बच्चों, मैक्सवेल एंड Mijbil एक महीने तक लंदन में साथ में रुकते हैं। फिर क्या है, Mijbil would spend his time playing with his toys, मतलब जो Mijbil था बच्चों अपना समय स्पेंड करता था प्लेइंग विथ टॉयज, खिलौनों के साथ में खेल करके वो अपना समय, अ, स्पेंड करता था, मतलब व्यतीत करता था टाइम। पिंग पोंग बॉल्स होती थी, है ना, उसके साथ में मार्बल्स, मार-, कंचे होते हैं ना, उससे खेलता था। रबड़ फ्रूट्स और रबड़ से बने हुए जो, अ, फ्रूट्स होते थे उनको भी खेलना पसंद करता था। And terrapin shell, terrapin shell that Maxwell, Maxwell had bought from the marshes, और टेरपिन शेल को भी वो क्या करता था, खेलना पसंद करता था, जो कि मैक्सवेल जो है वहां से उस मार्शल से, है ना, मार्शेस से, मतलब वो दलदल, इसका अर्थ क्या होता है बच्चों, दलदल, ठीक है। तो मैक्सवेल उस दलदल से ही, अ, खींच करके उसको लाए थे, मतलब वहां से ही लेकर के आए थे ऑटर के लिए। चलिए अब इतनी बात क्लियर है बच्चों, आगे देख लेते हैं कि Mijbil plays outside the house. अब वो जब घर के बाहर वो खेलता था, कौन बच्चों, Mijbil। Maxwell would take Mijbil for exercise and walk, मतलब जो मैक्सवेल था वो Mijbil को बाहर एक्सरसाइज करने के लिए और टहलाने भी ले जाता था। Mijbil developed certain habits on these walks on London street, मतलब उन लंदन की गलियों में वो वॉक भी करता था, है ना। Mijbil डेवलप्ड, उसने धीरे-धीरे सीख लिया था, डेवलप हो गई थी सर्टेन हैबिट्स, उसकी जो आदतें थी वो धीरे-धीरे से डेवलप हो गई थी कि जब मैक्सवेल उसको अपने साथ में टहलाने ले जाता था, है ना, और क्या करता था, एक्सरसाइज भी करवाता था। And just like the school children, और एक मतलब स्कूल के बच्चों के समान वो क्या करता था, he would run, वो दौड़ता था, play and walk in street, मतलब खेलता था और जो है गलियों में, स्ट्रीट्स मतलब गलियों में क्या करता था, टहलता था। तो ये लास्ट हमारा I think हाँ था, अभी थोड़ा सा और है बच्चों। फिर लंदन, लंदन में many people had not seen an otter, मतलब वहां पर कई सारे, अ, जो है जो लोग थे उन्होंने उसके पहले कभी ऑटर को नहीं देखा था। व्हेन दे सॉ Mijbil, और जब वो Mijbil को देखते हैं, दे मेड गेसेस, और फिर वो ऐसे मतलब गेस करते हैं, अनुमान लगाते हैं अबाउट इट, उसके बारे में अनुमान लगाते हैं। मतलब वहाँ लंदन में उसके पहले ग-, मतलब लोगों ने ऑटर को नहीं देखा था, नहीं देखा था, तो जब उसको देखते हैं तो उसके बारे में गेस करते हैं, अनुमान लगाते हैं। दे गेस दैट, और उन्होंने यह अनुमान लगाया दैट कि इट कुड बी बेबी सील, कि ये या तो एक बेबी सील हो सकता है, या वॉलरस हो सकता है, है ना, या हिप्पो हो सकता है, हिप्पो जानते हैं ना बच्चों, या एक बीवर हो सकता है, है ना, या बियर कब हो सकता है। बियर कब बोले तो इससे बच्चों भालू, भालू का बच्चा, ठीक है, या तो भालू का बच्चा हो सकता है या फिर एक लेपर्ड हो सकता है, मतलब छोटा तेंदुआ हो सकता है। तो ये गेस करते हैं वहां के लोग उसको देख करके, मतलब अनुमान लगाते हैं, क्योंकि इसके पहले उन्होंने कभी इसको नहीं देखा था, तो ये आइडिया खुद से लगाते हैं, ठीक है बच्चों। हाँ, तो ये हमारा यहाँ से क्या था बच्चों, लास्ट था। तो इस चैप्टर में हम लोगों ने मेन क्या देखा बच्चों कि Mijbil नाम का एक ऑटर होता है, ऑटर मतलब ऊद बिलाव होता है, जो कि दिखने में कैसा लगता है आपको भी दिखाया गया, ठीक है, आपको इमेज भी देखने को मिली। तो जो है उसका Mijbil नाम कौन रखता है, गेविन मैक्सवेल रखते हैं, और गेविन मैक्सवेल ही इस चैप्टर के नैरेटर भी होते हैं। तो ऐसे करके क्वेश्चन आ सकता है कि नैरेटर कौन है इस चैप्टर के या स्टोरी के, तो बच्चों कौन है, गेविन मैक्सवेल ही है। क्यों? क्योंकि उन्होंने अपनी मतलब खुद से सच्ची घटना इस चैप्टर में बताई है कि जब उनका डॉग जॉनी उसकी डेथ हो जाती है, उसके बाद वो किस तरीके से ऑटर को पालते हैं, कैसे उसके साथ समय अपना व्यतीत करते हैं, तो ये खुद से ही उन्होंने बताया है। तो ये राइटर भी है, नैरेटर भी है, ठीक है। तो इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा। जितना हम लोगों ने बच्चों इसमें समझा है तो हर एक चीज़ को समझने की कोशिश करिएगा। अगर एक बार आपको ये चैप्टर क्लियर हो गया कि क्या-क्या इस चैप्टर में बात की गई है, है ना, हर एक चीज़ को आपने अच्छे से समझ लिया, तो जब इनसे रिलेटेड क्वेश्चन आपके सामने आएगा तो आप आसानी से कर पाएंगे। और वैसे भी अभी इसकी अगली क्लास में हम लोग इस चैप्टर से रिलेटेड जितने भी एमसीक्यूज हो सकते हैं, जो भी इंपॉर्टेंट होंगे, मिलेंगे अगली क्लास में इसके साथ में, ठीक है। तो इस चैप्टर को समझने के बाद हमारी एमसीक्यूज की क्लास देखना ना भूलिएगा, ठीक है, हमारे साथ जो है उनको भी पढ़िएगा। तो आज के लिए बच्चों इतना ही, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you.